नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डारते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर जुरी के सरकारी अस्पताल में एक्सिडेंट का शिकार हुए एक नौज़वान की हुई मौत पारिवारिक सजस्तों ने डक्टरों पर लापरवाही के लगाया आरो जालंदर के बस्ती शेक महले में दिन दिहाड़े लुटेरे घर के बाहर बैठी महिला का फोन लूट कर हुए फरार घटना सीसी टीवी कैमरे में हुई कैड संगरूर के दिड़बा में अग्यात लोगों ने एक युवक को ड्रा धमका कर चार लाख बीस हजार रुपए की फिरोती की वसूल पुलिस जांच में जिरुए और अब हल चल विस्तार से पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंग मान के ग्रै राच्य संगरूर विधान सभाश्यत्र धूरी के अधीनाते गाउं ककडवाल के एक परिवार ने डॉक्टरों की लापरवाही के चलते उनके बेटे की मौत होने का आरोब संगरूर के सरक सरकारी अस्पताल में भरती किया गया था लेकिन रात भर किसी भी डॉक्टर ने उसका इलाज नहीं किया जिसकी वजह से सुबह उनके बेटे की मौत हो गई तो वहीं अस्पताल के एमर्चंसी वाड के बाहर खड़े होकर पिता रो रोकर बेटे की मौत के बाद आरोपी ड पोस्ट माटम करवाय जा रहा है उन्होंने कहा कि पारिवारिक सदस्यों के द्वारा जो और उप लगाई जा रहे हैं उसकी भी जाज की जाएगी अगर पोस्ट माटम रिपोर्ट में पता चलता है कि इलाज में कोई लापर वाही हुई है तो उसके अधार पर डॉक्टर हो या स्टाफ करमचारी उसके खिलाब भी कारेवाही की जाएगी संगरूर से हल्चल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट मुट्दा जादे टुट्टा हुए ठीक है मैं सीटी स्काइन करा लो कोई डाक्टर का ना पराली शाड़ लेगे कोई का ना जी पेच्छे लाए जो एक मैडम ने कहा कर ने पत अंदर लाए जो उससी होगा अशी औरे लिया या उदनों है पूरा हो गए जी कोई डाक्टर पर लोग पत्ता मारन जा लेके लिए रात नुग कोई तो कुछी तो टखेरे और नी आया गा रात रहा दा कोई नहीं आया या शाड़ पे शाड़ा मुट्डा मार के ता रहता कुछ नहीं हो एक पर टीका लागे पागे नू चार्ल सेंग मेरा ना उगा है मेरा बेटा गो अधिक खड़े मोटर सेंगल ते खड़े भीट मार गी एक तकड़ाल पेंट दे रोड दे उत्ती होया जी बाबे बार मीक दे मंदर कोड़े ठीक है उत्थे होया गड़ी आड़ा के लिया सी पज गया थी बंद्याने मुंड्याने के रहा ओक एरकूर के उद्दना चलोगा लबात हुं दिया है मार मगाबाद करांगे हुन इना ने रात दा दाखल करया किसे ने रात देने आके जातनी मुंड़े दी पुछे दाखले ने जरूर कर लिया सीटिस के इना देख लिया सारा को से देख लिया जी इना ने देखके कैने मुंड़ा ना और मला कोई सटनी डी भी असी साधी जुमेवारी अस्याख्याजी ठीक है तरके मेरा अपति-जास ओंग तो गया यह कर गया जो जो खदेना कर न गया गया उसराज कि तुजाना है तो जाना है कर अदिनों घरना किना मुर्याद हो ओगरा कोई नहीं लिया उन्हाज्टें जाना मैं हरनीतनों लेएंगा ओठ लेएंगा लेएंगा लेकि आये साथ देयानों मुंड़ा इनना ने खातम करता है कल साथे कोडिक गुर्परी सिंग ना ना मुंड़ा रोड साइड अक्सिडेंट ना तूरी सेभल हास्ता अलतों राफर हों के थी आये जी उन्हों एमर्जांसी देवेचे काल शामी पांजी को एडमेट कीता सी चान को दी स्वेरे डैथ हो गई यह रोड साइड जालंदर शहर में लुटेरों के हौंसले दिन प्रति दिन बुलंद होते जा रहे हैं जिसके चलते आयए दिन लुटेरे किसी ना किसी घटना को अंजाम दे रहे हैं जिसका ताजा मामला बस्तिशेक के सूर्या महला में सामने आया है जहां दिन दिहाडे लुटे रे एक महिला से फोन चीन कर फरार हो गए इस समंद में जानकारी देते हुए मीनू सूरी ने बताया कि वे दोपहर के समय घर के गेट में बैट कर अपना फोन देख रही थी इस दोरान अचानक एक व्यक्ति आया और उसका फोन चीन कर अपने साथी सहत फरार हो गया वहीं ये सारी घटना वहां लगे सीसी टीवी कैमने में कैथ हो गई जिसके बाद घटना की सूचना थाना नंबर पांच को दी गई फिलहाल पुलिस ने मौके पर पहुंच कर मामला दर्च कर आगे की जान शुरू कर दी है जाल अंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट पंचाप में लूट पार्ट की वारदाते बढ़ती ही जा रही है जिस कारण लोगों का जीना मुहाल हो गया है ऐसा ही एक ताजा मामला संगरूर के दिडबा में सामने आया है जिसमें दिडबा निवासी पीडित मुनीश कुमार ने पत्रकारों को जानकारी देती हुए बताया कि उसे एक फोन आया जिसके बाद उक्त लोग उसे अपनी कार में बैठा कर ले गए और उसे डराद धमका कर लाखो रुपेओं की मांकी जिसके बाद उक्त व्यक्ती ने चार लाख बीस अजार रुपए अपने किसी दोस्त से उधार लेकर उक्त लोगों को दे दिये और उसके बाद इसकी शिकायत दिड़बा पुलिस को दी वहीं इस मौके पर दिड़बा थाने के सचो गुर परताप सिंग ने बताया कि मुनीश कुमार के ब्यानों पर चार व्यक्तियों के किलाफ बाए ने मामला दर्च कर लिया गया है और अरोपियों को ग्रिफतार करने के लिए चापा मारी की जा रही है संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट अरुपिया ली जी मेन्यू नाल दिनलता मक्या देन लागे जी भी तुम बोलना नहीं गया मेन्यू दो नानु लवे अरुआल वरसी के जी ओ भी दखाए जी तु बोली ना उस तो बाद मेन्यू जी पत्र ना गेंदी कडी चली गई जी हो मैं उन्दानू कहवी मेरी कोठी पाई सी खाल ली जी मिन्यू दूरे कोठी अभी चुप करके वेया निदर गोली मार दांगे जी उस्तवाद जदो सी कोठी दे विच्छ गई जी ता उत्थो एक गड़ी स्विफ्ट डियार हो राई जी ओधे विच्छ जी तन्नम उंडे होर सी जी एक रेशी जी एक इक रीशी सी गया कि गुर जी इसर पंच जी एक मुंडा होर सी जान दानी जी उस्तवाद जे तुम है उन्दान गेट डाता जी मिन्यू कमरे दे विच्छ लेगे जी हो बहुत यादा कुट्क है मिन्यू जी बहुत ज्यादा जलील गिता जी मिन्यू केंदे उरे प्याला खरभिया मंगवाजी नी तेरे सारे कार देनु मारतांगे जी इनसाफ दवाई जाविस्तर मेंनू मैं जी देका रह रहे हैं जी उन्नू भी जननु मारतने ताम क्या रहे हैं अज जबी मैंनू सुबा फोन आया सी मैं फोन नी चक्किया सर्व एसाटे कुले मनीश कमार सान अफ नंदलाल वासी पार्स कलोन नी जर्बा ने अपना बयान तरीर कराया कि उन्नू कोश एक गगनदीर सेंग गगी ना दे बंदे ने फोन करके उन्नू जर्बा पोल दे था ले बलाया कि यहां भी मैं तेनू कोई पातला प्रॉपर्टी दिखागे ले हुनी है उस तो ब जगाते पूठी विचल जाके उते तेन आदमी हो रागे जिनाचे एक राशी वासी स्याल गुर्जी सिंग वासी केमपर दे के नाम लों ब्यक्ती सी तो ते तूं ड्रातम कागे इन्नू कहावी तू सानू 5 लग खरपिया दे तेरा कड़ा चड़ांगे जिन्ने डर्दे न पाई अंडर सेक्षन तेन सो ग्यारी तेन सचरासी आई पीसी दर्जिगार के तप्रीश जारी है पी आर 126 नंबर बीच को लेकर किसानों द्वारा अपने किसान भाई का लाइसस बचाने के लिए क्रिशी विवाग कार्याले का घहराव किया गया जोरान किसान डीलर ने आ गया था उस पर लगाया गया रोब जूटा है तो वहीं इस मामले में क्रिश्य अधिकारियों का कहना है कि इस मामले की जाजपरताल की जा रही है अभी कमेटी की रिपोर्ट आनी बाकी है जो भी रिपोर्ट तत्यों के अधार पर आएगी उसके तहत अगली कारेवाही की जाएगी जालंदर से पंकच शर्मा की दिपोर्ट आनी बाकी कुछ फार्मर आसी कठे होके ज्यादा सतर बैग लाया है तो चो सारा ही नकली निकले है बढ़ियां को पलेड़ना केटी है कोई को देखो जी सर जी मैं परताप सीड दा बीज बेच दा वो मेरा पूरे रिजि पूरा सही होया है यह ता सी आलू लगोंदे करके बीज पी अरक्सो शबीदी ब्रैटी नहीं मिन करके इना तो किसाना देता ओरते लेना पह गया क्योंकि किसान जड़े सी कठे होके लेके हैं सतर बैग वह तो लिया सी तो गरंटी देना ले जाए तो नकली निकले है करदा मेरा बीटा ज्यादा वेर्दा में कट वेर्दा पूरी कवरेज देख लो मैं दिकान ते बहुत है तो ही असी ओही देख रहे हैं कि साड़ा लिसंस क्यों कैंसल कीता है जड़के जड़ा भी बेचेया साथे रिजिस्टर चेक कर ले जाए जाए उदे शोटी नहीं ब अनने डिमांड की ती 116 भी है कि नहीं है एकने रेकों तेंचार दिन तक आजेगा मैंने का तुर्ट बी पेने तुसी लह के जाना चांद जो थे पर उनननों में साफ ही कहता से कि एक सुचार भी नहीं है पर उनना दे जोड़्य अपर्ड दस्ति करन करन तो एले जए क्यो सारा ब्लेम मेरते ला रहे ने करिशना अथ मुआईच चाहिगा डीलर सड़ा एक उतों नहीं भीज ले आजी किसाना ने कोई सतर का एक गड़ा सतर थाल ले लुद्याना की एक नीजी स्कूल में करवाएगे सब्याचारी काई कारिक्रम में शिर्कत करने पहुंचे मंत्री इंद्र बीर सिंग निजर ने पत्रकारों से बाचित करते हुए कहा कि इसमें कुछ भी घलत नहीं है कि हम भगवान गनेश और माता लक्षमी की पूझा करते हैं इसके हिलावा इंडोनेशिया जो की मुस्लिम देश है वहां भी नोटों पर देवी देवताओं की तस्वीर है तो इसमें भारत में क्या गलत है गौरतलब रहे कि मंत्री निजर दिल्ली के मुख्य मंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अर्विंद केच्रिवाल द्वारा भारत की करनसी पर देवी लक्षमी और भगवान गनेश जी की तस्वीर चापने की मांका समर्थन कर रहे हैं तो वहीं पराली को जलाने की समस्या के बारे में उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा इससे रोकने के लिए परियास किये जा रहे हैं और पिछले साल के मुकाबले इस बार पराली जलाने के कम मामले सामने आए हैं लुध्याना समाज इस स्कूल नो गौवर्मन्ट एड़ दना चला रहा है और बच्चे बड़े होनहार ने मैं मिले हैं सा मनमौन जी नो ओई तो पड़के आजकल सेटल ने चन्याइच सो परणे परणे विद्यार्थे नो मिले हैं और बहुत तरक्की किती विद्यार्थे ने मैं परमात् इस स्कूल दे बच्चे नो बद्यार्थे नो शेक्षा दवे और आतम वल्लब जी दे जो ग्यान सी जो चौंदे सी बच्चे पड़ लेके बड़े होनों उस दे बनादे कदमा दे चल दे होए असी पूजदे हैं जी लक्ष्मी जी नो पूजदे हैं गिनेश जी नो क्यों यह तो हिंदो साज क्यों नहीं इस करके देमांड है विनोधिया ने वरुदियां दा कमीया उल्टी काल करना सो उना ने क्योंकि उनना ने आपनी सोच रखी अपनी सोच होना थी बड़ी नेगेटिव है बड़ी लिमिटेड है सो केजरीवार प्रके इंसान दी सोच सोना ने उननों मेशा अपोस करना हो देखो वल्लव जैन स्कूल दे विच आज 153 मां गुरु जी दा जनम दे अड़ाविया और सारे जड़ा जैन समाज इन अधी बहुत बड़ी देना क्योंकि शिक्षा दे विच लालिये चाहे मैडिसन दे बिच लालिये जैन समाज जड क्योंकि जैनं जिनने भी समाजक आज दे चाहे बंदे शाहे लेड़िया अंतर ईंहां समाज से वाजे वाजञे बच चारके अपने हिस्षा पॉनियाने क्योंकि सारे बंदे भी ऐसे समाजती रचना गुरु वान ऐसी करपा नंना दे उथ्टे हर ग्रीव गृप देकम moż हो इस दोरान सुबह श्री अखंडपाट साहिब जी के भोगडा ले गए इस मौके पर पत्रकारू से बाचित करते हुए SGPC परधान एडवोकेट हरजंदर सिंगधामी ने कहा कि शहीदी साका श्री पंजा साहिब के सौवेश श्ताबदी परव पर दो दिवसिये समागम का योचन किया गया है उन्होंने संगतों को इससे प्रेनना लेने की अपील की उन्होंने कहा कि सिख कौम के इतिहास में साके और मोर्चे विशेश महत्वर रखते हैं क्योंकि ये पिछले समय के दौरान किये गए सिख संगर्श की कहानी बयान करते हैं उन्होंने कहा कि सिख इतियास से नई पीडी को अवगत कराने के लिए शिरोमनी कमिटी लगातार यतन शील है। इसी के तहत ही श्ताब्दी समागमों का पहला दिन स्कूलों कॉलेजियों के छात्रों को समर्पित किया गया है। आमरिसर से हल चल के लिए सुनीर खोसला की रिपोर्ट। गुरु साब जीनों गुर्टा गदी बाक्षिश करके साब सिखन को होकम है गुरु मानियों गरान्ता। ते ए मैं सामेजां शैर एस्तार ती ते पहले गुरु आतां तन गुरु गरान्ता है माराज। जिननों गुर्टा गदी साथगुर जी में हथी बाक्षिश कीती ते साड़े बतार ग्यान दा सागर गरवानी साड़ी जोग अगवाई करती है। सारी संगतनों आज दे दिन ते बहुत बहुत बदाई दिनना ते ये भी कामना करदा के पवित्तर गरवानी दा संदेश साड़े हिर्दयां बेच भी बास जावे। देश के 33 राच्चियों और केंदर शासित प्रदेशों की योग प्रेमियों का एतिहासिक महाकोम अंतराश्ट्रिय भारत पाक सीमा से कुछ ही दूरी पर हो रहा है। पंजाब योग एसोसेशन की और से दास एंड ब्राउन वर्ल्ड स्कूल में 28 से 31 सक्तूबर तक 47 में सब जूनियर और जूनियर नेशनल योगासन स्पोर्ट्स चेंपियनशिप का आयोचन भारती योग महसंग के सरंक्षन में किया जा रहा है। जिसमें 1200 से अधिक विद्यार्थी और 400 से अधिक योग चात्रवा अधिकारी भाग लेंगे। की पूरी विवस्था की गई है। डॉक्टर गुप्ता ने कहा कि फिरोसपूर बेशक अधियोगिक रूप से पिछड़ा है लेकिन शिक्षा और खेल के मामले में जिले का नाम विश्व मानचित्र पर लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। उन्होंने कहा कि देश भर से योग प्रेमियों के फिरोसपूर आने से जहां फिरोसपूर में प्रियतन बढ़ेगा जिस से व्यपार के साधन भी बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि चात्र चात्राओं को फिरोसपूर के इतिहास के इलावा प्रियतन स्थलों का भी ब्रह्मन कराया जाएगा। ताकि लोटने पर वे फिरोसपूर और खास कर सभी योग प्रेमियों पर पंचाब की अनूठी चाप छोड़ सके। इस अफसर पर योग महसंके अध्यक्ष अशोक अग्रवाल, रेड क्रोस के सचिव अशोक बहल, डॉक्टर गुनम सिंग फर्मा, मंजीत सिंग धिलो, इंदू अग्रवाल, अभिनव जोशी, विशाल गोहल, सतीश, चंदरकांथ, रमन कुमार, योगराज, एन राम लिंग हम भी उपस्तित रहे, फिरोजपुर से हल्चल के लिए मंजीत सिंग की रिपो, जो योगा दा महां कुम्ब फिरोजपुर दे चहोंड जा रहे है, इदा वेनिव है का दासन गौन वोल्ड स्कूल, जिते की क्रीब बारा सो बच्चे ते चार सो ऑफिशल जारे ने, और जिनी इसी इदी इंजाम कीते ने, बच्चा दे रहें दे, बच्चानों ट्रांसपोर्ट करन दे, इदे सनों डिस्ट्रिक अड्मिस्टेशन दा भी प्रफूर सो योग मिले है, और कोशित साड़ी रहेगी कि इसो बहुत यादगारी बना के जिता जा गए ताके जिनने भ पार्टिस्मेंट्स बख बख बोलने हैं तो जेश देख बोलने हैं तो है ने, वह इसमें बहुत बदिया मेमरी दिनार वापस जागारी तिरोस्पुर के थ्यास में पहली बार 47th नैशनल योगासना स्पोर्स चेंपिंशिप का युजित किया जा रहा है, जिसमें भारत की 33 स्टेट्स और यूडियन टेरिटरी से करीब 1200 के करीब जो हैं सब जूनियर और जूनियर के जो हैं बच्चे पार्टिस्पेट कर रहे हैं जैसे बाकी स्टेट्स की टीम पार्टिस्पेट कर रही है वैसे पंजाब की टीम भी पार्टिस्पेट कर रही है और इन 1200 प्लेयर खुश्यारपूर रोड पर स्थित गुलमोहर सिटी में धाम के संस्तापक एवं संचालक नवजीत भारतवाज के द्यक्षता में सबताहिक मां बंगला मुखी हवन यग्य करवाया गया जिसमें सबसे पहले ब्रामनों ने नवग्रे 55 शोडशो पचार गौरी गनेश कुम तो वहीं इस यग्य में उपस्तित मा भक्तों को आहूतियां डलवाने के बाद नवजीत भारतवाज ने उपस्तित मा भक्तों को कहा कि हमारी आत्मा को अनंत जन्मों से चार गेर रखा है क्रोध मान माया वलोब यह चारो आत्मा के घोर शत्रू हैं वहीं उन्होंने कहा कि यदि इन में से एक भी उबर जाए तो बाकी तीनों अपने आप ही आ जाते हैं इसलिए भक्ती से हमारे मन वचन और काया के रसाइनों में परिवर्तन होता है जिससे मानसिक शारीरिक व्यादियां भी समाप्थ हो जाती है वही सवसर पर विक्रम भसीन राकेश प्रभाकर बा जीव सावरिया मुनीश शर्मा यग्यदत रोहित बाटिया रौकी पंकच करनवर्मा राजेश महाजन मानव शर्मा राजीव दिश्यांत शर्मा राकेश ठाकुरूबल देव सिंग साबबी लकी सुनील जगी प्रिंस और प्रमीन सहत भारी संख्या में श्रधालू उप्रांत प्रसाद रूपी लंगर भंडारे का भी आयोचन किया गया जालंदर से हलचल के लिए सुरेंद्र बावा की रिप जै मा बगला मुखी जी आज मा बगला मुखी ताम जो की गुल्मोर सिटी स्थित है मा पितामरा देश भवे मंदर देवेच आज विशेश रूपत जड़े हवंजे के हर वीरवार नहुंदे है लगातार शंकलाबद ओ जारी गए बहुत दूरों दूरों पकताने आके महा माई दे चड़ना देवेच अरदास बेंती किती हवंजे के अहुतिया डाली है साधी पिरतामरा मा दे चड़ना जे बारंबार एही प्रार्थना है कि हे मा तेरी दरबार ते जिड़ा आवे वो चोड़ियां पारके लागे जावे मा दुख हर दर्द हर कष्ट हर और हर पस यश्ग्रूप की और से बीबी वाला रोड बठंडा में 26 अक्तूबर से लेकर एक नुवंबर तक सापताहिक श्रीमत भागवत कथा का योचन की अचारा है जिसके पहले दिन भागवत भूशन पंडित भजराम जी शास्त्री के व्यास पीट पर आसीन होने के पश्चात यश्ग्रूप परिवार के सदस्यों यश्मित्तल विनोध गरग नीटा अशोक कुमार गरग तोहिश मित्तल गोल्डी मिथिलेश मित्तल सिल्की और शुबम गरग द्वारा स्वामी जी का माल्यार पन कर वशौल ओड कर स्वागत किया गया इस मौके पर पंडित भजराम जी शास्त्री ने कथा के पहले दिन की शुरूप महापुरान के महत्व को बताती हुए की उन्होंने कहा कि श्रीमत भागवत कथा का सातों दिन त तो भत्त जन्य जाद आता जाशूर नहीं तो जन्नि बाच वली काहे गवावत जन्नी यश्वावु ऐसे भत्तों को जन्न तो ये सनातन धरन के धुच्त जो सदा उंचे रहे हैं, सदा उंचे रहेंगे धर्ती पे राक्षश लोग भी बहुत हैं पर धर्मात्मा लोग भी बहुत हैं जो बैलस बना हुआ है ये इन धर्मात्मा लोगों की वज़ा से ही बना है सूरा सोही जानिये जो लड़े दीन के हेथ पुर्जा पुर्जा कटमने तभी नथ छोड़े थे पुर्जा पुर्जा कटमड़े पर धर्म का साथ नहीं छोड़ना है अनेकों बार प्यातियां आई हैं पर किंचत मात्र भी मन नहीं दोला है तो आओ पहले बीरवजरंगी गोटी खोटे वाले लाल गोटे वाले शाला सरके भेनी को हर कारेकरम में याद किया जाता है अखिल भारतिय दुर्गा स्यना संगठन की और से मा बंगला मुखी जी के सब्ताहिक महायग्य का योचन प्राचीन शिवमंदित दमोरियापुल में अखिल भारतिय दुर्गा स्यना संगठन के राष्ट्री अध्यक्षयवम प्रसिद मा बंगला मुखी जी के उपासक श्री इस दोरान श्री श्री 108 महराज स्वामी जी ने कहा कि जो इंसान सुबह शाम एक एक माला मा बंगला मुखी जी के महामंतर के जापका करता है उसके सब बिगड़े हुए कारे ठीक हो जाते हैं और घर में आ रही हर तरह की परिशानियां दूर होती हैं इस महायग्य में अखिल भारतिय दुर्गा सैना संगठन के वैभव शर्मा आमित कुप्ता पियूश जैन मोहित जैन डॉक्टर मुकेश कुमार सहत असंक्य बगजन भी मौजूद रहे जालंदर से हलचल के लिए संदीप शर्मा के लिए गज्वादमी तानव वाजम खुक्रमNews धूशक के लिवगने हैं अपनी प्राइबश करनेर सोर्म करनेरे लिए से डॉटिय तो मैंच्य को हम संगउ हुआ ग आज हम सारा घुश्यक छर्म मंस ए बीत समस for मैंबान फड़रिकिन बीत करनेरे मों जो भी हम पुल्ने कर रहे हैं, वो आज चाहिए सलीभूत ना हो, लेकिन आगे चलके वो सलीभूत भीज़ी होगा, मैं हमेशा मेहनत पर बल देता हूँ, मैं यह नहीं कहता कि आप हमेशा अपने मकसर पर, अपने भागया के ऊपर ही निर्बर रहो, बलकि मैं यह कहता हूँ, मैंनत पर भी निर्बर है नहीं, और यही कारण है कि आज पूरे भिशम में यह बहुत ही हमारे लिए गरब की बात है, खासतोर पर हिंदूर्श मास के लिए बहुत ही गरब की बात है, कि आज जिस पर पूरी दुनिया ने, जिस देश ने पूरी दुनिया का रास किया था, आज वहां का प्रधान मंत्री हमारा रिशी संदर वो हमारा इंडियन हमारा अपना भाई आज वहां प्रधान मंत्री के मानने जो पत पर वो अधीन हुए है अखिल पार्ती दुर्गास्याना संग ठंदे वोलो हवन यग दायोजन कीता गया आए होए मुख यजुमाना ने मा बगला मुखी जीदा अशिर्वात प्रापत कीता अते आए होए मेहमानना नू शिरी शिरी 108 महराज स्वामी सिकंदर जी ने चुन्यते समर्ती चंदे के सनम अनिकीता इथना मैं कहूँगा कि आज जो भी हम करब कर रहे हैं जो भी हम टान कर रहे हैं जो भी हम वह पुलने कर रहे हैं वो आज आज जाहीं साजी साजी ब Ugh sólo मेह size मेले लेता हूं मैं यह जहां एक हमेशा in-एंव. मकंतर पर अपने भागय के ऊपर ही निर्बर रहो बलकि मैं यह कहता हूं मेंनत पर भी निर्बर है बैसे ही और यही कारण है कि आज पूरे प्रिशम में यह बहुत ही हमारे लिए गरफ की बात है कि आज है को जिस पर पूरी दुनियाने वा mah गाह किया था आज वहां क्या प्रभान मंतरी हमारा रिशी फंदर कि हमारा इंडियन हमारा अपना भाई थे ARM कि अध्य पध्यां मंतरी के मान्ने पार्यों को लेकर चट पूजा समिती बयंत सिंग पार्क फोकल पॉइंट की एक बैठक बयंत सिंग पार्क में हुई जिसमें सीनियर कॉंग्रेस नेता है वंपार्शद्पती रवी सैनी ने अध्यक्षता करती हुए चट पूजा स्थल का जायजा लिया इस दोरान चट पू कि आ रही दिक्तों को दूर कर सकें और चट मोचसव बड़ी धूमधाम से मनाया जाए इस मौके पर संचाल केकी मिश्रा चेर्मेन गोलू यादव प्रधान भरत प्रसाद चट घाट प्रधान सुनील सिंग कैशियर अवधेश सिंग सचिव राधा मोहन यादव निदेशक मोतिलाल यादव अजेगिरी वरिंद्र सिंग धिरेंद्र सिंग कुंदन पांडे सुरेंदर शाह हरीश सिंग रोहित एवं सोनु सहत समीती के सभी पतादिकारी एवं घाट के सयोगी भगजन मौजूद रहे जालंदर से हलचल के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट की मिश्चित पराने के लिए आज च्छट पुजा प्रपंधत कमिटी का एक कोचस्तरिय सिस्ट मंडल पार्षत पती स्री रभी सैनी जी के साथ जाकर डी सीपी स्वरोवा साहब से मिला है उन्होंने अस्वासन दिया है कि सहर में जितने भी 21 बड़े बड़े घाट है वहा यहां भी 2-4 मुलाजिम रहने चाहिए बागी यहां ब्यंद सिंड पार्क में मैं चटत कुजा समेती के सारे कर्चकरता सारे पदाधिकारी कि i nur impossibly हुए तो हमारे लिए रभी सहनी जी वहां पे सेवा मुहया करा रहा है और इस साल मुझे लगता है कि जाल अंधर में एक एतिहासिक शट कुझा होने जा रहा है क्योंकि तीन साल तक जो कुरोना का दौर चला उस कुरोना से अब लोग भैमुक्त हुए है जिमेगी किनी देतों असी काभी देतों में संस्दाला चुड़ा भी है जिद्धा भी कोई किसी भी चीदी लोड हुंदी है जहां जेसीवी मशीन स्पाही करम चारी टिपरादी लोड है मलबा चकला कोई भी किते भी रोर साप करना है और मेले साब में असी तो तो तिन चार दिल पहला मिले जी और ल इसके कुझी स्पाही कराई है काभी हाथ तक कम हो गया जो रंदा काम कल क्लियर कर दिता जाएगा सो मेरी बेंती है जिनने भी मेरिया मातां पैना मेरे भी जोर जेले भी बरत रख दिया जे किसे भी तरह दियों कोई तक लीब है वो आगे या थे इसकी मेटी नुआ के सपर और अब अंत में हल्चल की कतिवितियों पर एक नसर फिर से जुरी के सरकारी अस्पताल में एक्सिडेंट का शिकार हुए एक नौजवान की हुई मौत पारिवारिक सदस्टों ने डक्टरों पर लापरवाही के लगाया आरो जालंदर के बस्ती शेक मौले में दिन दिहाडे लुटेरे घर के बाहर बैठी महिला का फोन लूट कर हुए फरार घटना सीसी टीवी कैमरे में हुई कैड संगरूर के दिड़बा में अग्यात लोगों ने एक युवक को ड्रा धमका कर चार लाख बीस हजार रुपए की फिरोती की वसूल पुलिस चांच में जिए इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्थ होती है और ताजा चौनकारी के लिए देखते रहे हलचल झाल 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 झाल